Welcome back guys, आज हम लोग इस वीडियो में dydrogesterone tablets के बारे में डिस्कस करेंगे और ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो लोग इन टैबलेट्स को प्रेगनेंसी के समय या फिर प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, या फिर अगर आपको प्रेगनेंसी के समय ब्लीडिंग हो जाती है, स्पॉटिंग हो रही है, या फिर आपको प्री टर्म डिलीवरी का रिस्क है, समय से पहले अगर बच्चेदानी का मुंह खुल जाता है तब भी ये टैबलेट्स दी जाती हैं, या फिर ओव्यूलेशन इंडक्शन के टाइम क्लोमिफेन या फिर लेट्रोजोल टैबलेट्स के साथ में इन टैबलेट्स को एडवाइस किया जाता है। इसके अलावा भी फीमेल्स प्रॉब्लम होती हैं पीरियड रिलेटेड, जैसे पीरियड्स का ना आना, पीरियड्स के समय अगर ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है, कम हो रही है, या फिर बहुत दिनों तक ब्लीडिंग चल रही है, या फिर पीरियड्स से पहले जो प्रीमेंस्ट्रुअल सिंड्रोम्स हैं अगर वो परेशान करते हैं तब इन टैबलेट्स का यूज़ होता है। और भी काफ़ी सारी कंडीशन है जहाँ पर इन टैबलेट्स का यूज़ होता है। तो हर कोई पेशेंट यही जानना चाहता है कि इन टैबलेट्स का यूज़ क्या होता है, क्योंकि बहुत बार कन्फ्यूज़न होती है पेशेंट्स को कि एक तरफ तो ये जो टैबलेट्स है ये पीरियड्स को लाने का काम कर रही है और दूसरी तरफ हम लोग ये टैबलेट्स जो है प्रेगनेंसी के समय भी पेशेंट को एडवाइस करते हैं। तो बहुत कंफ्यूजन रहती है कि क्या ये टैबलेट्स प्रेगनेंसी के समय यूज़ करना सेफ़ रहता है कि नहीं है। तो सब कुछ हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप डाइड्रोजेस्ट्रॉन की गोलियों को समझना चाहते हो कि ये गोलियां आपको डॉक्टर ने दी क्यों हैं, तो उसको समझने के लिए मैं आपको एक डायग्राम फटाफट बनाकर समझाता हूं। तो गाइस देखिए, ये बच्चेदानी होती है। बच्चेदानी के साइड में यहाँ पर ऐसे फैलोपियन ट्यूब होती है, यहाँ अंडेदानी होती है और यहाँ पे भी फैलोपियन ट्यूब होती है, यहाँ अंडेदानी होती है, ठीक है। दोनों ही अंडेदानी में काफ़ी सारी थैलियाँ होती हैं जिनको फोलिकल्स बोलते हैं और इन थैलियों के अंदर ही अंडे होते हैं। हर फीमेल का पीरियड साइकिल अलग अलग होता है, बट मान लो आपकी इस फीमेल लेडी का जो पीरियड साइकिल है वो 28 दिनों का है। जो पहले 14 दिन होते हैं उसमें दोनों में से एक अंडेदानी में से एक अंडा मैच्योर होता है, पकता है, ठीक है। धीरे धीरे एक अंडे का विकास होता है, ठीक है, बड़ा होता है और लगभग 14th day के आसपास ये अंडा फूटकर निकलता है। इस दिन को ओवल्यूशन डे बोलते हैं, ठीक है। जिस थैली के अंदर इसका विकास हो रहा था उसको ग्रेफिन फॉलिकल बोलते हैं और जब ये फूटकर बाहर निकल जाता है तो वो जो थैली खाली हुई उसको कॉर्पस लूटियम बोलते हैं, ठीक है।
अब ये जो अंडा है ये फूट कर यहाँ फैलोपियन ट्यूब में आ जाता है और यहाँ ये 24 घंटे तक, क्योंकि इसका जीवन काल ही 24 घंटे का होता है, उसके बाद ये ख़त्म हो जाता है, डीजनरेट हो जाता है, ठीक है। तो ये 24 घंटे तक यहाँ पर स्पर्म के आने का वेट करता है। माने कि अगर ये जो फीमेल है ये मैरिड है और इस टाइम ये चाहते हैं कि इनको प्रेगनेंसी हो जाए, तो अगर ये अपने मेल पार्टनर के साथ में रिलेशन बनाते हैं तो जो मेल पार्टनर हैं उनके स्पर्म इस साइड भी आएंगे और इस साइड भी आएंगे, क्योंकि रास्ते ही दो होते हैं। स्पर्म इस साइड भी आते हैं और इस साइड भी आते हैं। और अगर ये स्पर्म इस अंडे को मिल जाते हैं आकर, तो अंडा जो है अंकुरित हो जाता है, माने कि फर्टिलाइज हो जाता है। फिर ये फर्टिलाइज अंडा यूट्रस में जाता है और इम्प्लांट हो जाता है। इम्प्लांट जब होता है तो हम लोग बोलते हैं कि जो फीमेल है वो प्रेग्नेंट हो चुकी है, ठीक है। बट अगर ये जो फीमेल है ये अनमैरिड है तो रिलेशन होगा नहीं, जो अंडा है वो फर्टिलाइज होगा नहीं, तो ये जो अंडा है 24 घंटे के बाद ख़त्म हो जाएगा। फिर ये यूट्रस में जाता है, यूट्रस में जाकर कुछ टाइम के बाद महिला को पीरियड्स आ जाते हैं। ये एक नॉर्मल प्रोसेस होती है जो हर फीमेल को होती है हर मंथ, अगर महिला का पीरियड साइकिल नॉर्मल है। अब हमारे केस में क्या है, हमने ली हैं dydrogesterone की गोलियां और हम जानना चाहते हैं कि ये गोलियां वर्क कैसे करती हैं और इनका काम क्या है, आपको डॉक्टर ने ये क्यों दी हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि जिस थैली के अंदर अंडे का विकास हो रहा था उसको ग्रेफिन फॉलिकल बोलते हैं। अंडा जब फूटा तो उसको कॉर्पस लूटियम बोला। तो कॉर्पस लूटियम क्या करता है, जैसे ही अंडा फूटता है तो कॉर्पस लूटियम एक हार्मोन को बनाता है जिसको बोलते हैं प्रोजेस्ट्रॉन। अब ये जो हार्मोन है ये महिला के ब्लड से बच्चेदानी में जाता है। क्यों जाता है? क्योंकि बच्चेदानी को तैयारी करनी होती है। अगर बाय चांस ये जो अंडा है फर्टिलाइज हो जाता है तो ये यूट्रस में जाएगा, तो बच्चेदानी को तैयारी करनी है कि भाई अगर ये फर्टिलाइज अंडा यूट्रस में आता है तो इसको हर प्रकार का न्यूट्रिशन देना होता है, पोषक तत्व देने होते हैं, ताकि जो बच्चा है वो 9 महीने यहाँ पर गुजार सके, अपने आप को डेवलप कर सके। तो फिर जैसे ही प्रोजेस्ट्रॉन ब्लड में आता है और बच्चेदानी में जाता है तो बच्चेदानी खुद की लाइनिंग को मोटा करना स्टार्ट करती है और अपने अंदर ब्लड सर्कुलेशन को इंक्रीज़ कर लेती है। जब ये लाइनिंग मोटी होती है तो इसके अंदर बहुत सारे पोषक तत्व आ जाते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ कि कुछ टाइम के बाद जब ये फर्टिलाइज अंडा यूट्रस में जाता है, यहाँ पर जब ये इम्प्लांट होता है तो इसको काफ़ी सारे न्यूट्रिशन मिलते हैं, ठीक है। और बच्चा जो है फिर धीरे धीरे ग्रो होता है। बट बच्चे को भी कुछ टाइम तक जब ये इम्प्लांट होता है तब उसको कुछ टाइम के लिए वर्क करना होता है। क्या करना होता है, एक हार्मोन को रिलीज़ करता है जिसको बोलते हैं HCG।
ये जो HCG hormone है ये वही हार्मोन है जो आप यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके डिटेक्ट करते हो, जिससे आपको पता लगता है कि आप प्रेग्नेंट हो। जब ये HCG hormone blood में आता है तो ये ब्लड से वापस अंडेदानी में आता है, ओवरी में आता है, और ओवरी में कॉर्पस ल्यूटियम को सिग्नल मिल जाता है कि भाई जो मैंने इतनी मेहनत करी थी, अंडे को रिलीज़ करा और जो अंडा है ये फर्टिलाइज हो गया है प्रॉपरली, और फर्टिलाइज होने के बाद ये यूट्रस में भी इम्प्लांट हो गया है। तो अब ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है इसको सिग्नल मिल जाता है HCG का, और कॉर्पस ल्यूटियम को बहुत ज़्यादा खुशी होती है और ये और अधिक मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन को इंक्रीज़ करना स्टार्ट करता है। क्यों करना स्टार्ट करता है, क्यों ज़रूरी होता है इस टाइम पर, क्यों बच्चे ने HCG बनाया? क्योंकि अगर बच्चा HCG नहीं बनाएगा तो कॉर्पस ल्यूटियम को सिग्नल नहीं मिलेगा कि भाई जो बच्चा है वो यूट्रस में इम्प्लांट हो गया है। अगर ये सिग्नल नहीं मिलता कॉर्पस ल्यूटियम को तो कॉर्पस ल्यूटियम कुछ टाइम के बाद डीजनरेट हो जाता है। लगभग लगभग पीरियड के 5 दिन पहले ही वो डीजनरेट हो जाता है और जो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल इंक्रीज हो रहा था वो इंक्रीज नहीं होता, वो डिक्रीज हो जाता है, और ये लाइनिंग जो प्रोजेस्ट्रॉन के कारण बनी थी ये टूट जाती है और महिला को पीरियड्स आ जाते हैं। तो बच्चे को शुरुआत में भाई मेहनत करनी पड़ती है, HCG बनाता है, HCG जाता है ओवरी में और कॉर्पस ल्यूटियम को बताता है, कॉर्पस ल्यूटियम फिर और अधिक मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करता है ताकि ये लाइनिंग बनी रहे और टूटे ना, ठीक है। तो ये काम होता है प्रोजेस्ट्रॉन का। अब आपको डॉक्टर ने ये जो टैबलेट्स हैं ये क्यों दी हैं प्रेगनेंसी के लिए या कंसीव करने के लिए? जो dydrogesterone की गोलियां होती हैं वो प्रोजेस्ट्रॉन ही होता है एक तरह से, ठीक है। तो ये जो कॉर्पस ल्यूटियम है भाई, अगर ये पर्याप्त मात्रा में प्रोजेस्ट्रॉन को रिलीज़ नहीं करता तो ये लाइनिंग क्या होगी, ये अच्छे से बनेगी नहीं, इम्प्लांटेशन प्रॉपरली होगा नहीं। तो अगर आप कंसीव करने का प्लान कर रहे हो या फिर आपने लेट्रोजोल या क्लोमिफेन टैबलेट्स यूज़ करी है तो यूजली आपको जो डॉक्टर हैं 16वें से 25वें दिन तक इन टैबलेट्स को लेने के लिए बोलते हैं, ताकि लाइनिंग अच्छी हो, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो और जो फर्टिलाइज अंडा है वो जब यूट्रस में जाए तो उसको हर प्रकार के पोषक तत्व मिल सकें ताकि वो अच्छे से डेवलप हो सके। ये तो बात थी कंसीव करने के लिए, ठीक है। अब दूसरी बात आती है प्रेगनेंसी में। तो देखिए कभी कभी क्या होता है कि इम्प्लांटेशन जब हो जाता है तो कुछ टाइम के बाद अगर ये इम्प्लांटेशन कहीं से उखड़ जाता है तो ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, फिर स्पॉटिंग होती है, और अल्ट्रासाउंड कराने पर आपको पेरीजेस्टेशनल हेमरेज या फिर ब्लीड करके मेंशन किया जाता है। तो उस कंडीशन में भी आपको dydrogesterone की गोलियां एडवाइस की जाती हैं लेने के लिए, ताकि प्रोजेस्टेरोन का लेवल इंक्रीज हो और ये लाइनिंग टूटे ना, ये बच्चे को सपोर्ट करे और ब्लड सर्कुलेशन बच्चे में बना रहे। देखिए जो इसकी डोज है ना वो आपकी कंडीशन पर डिपेंड करती है कि आपकी क्या कंडीशन है। फॉर एग्जांपल अगर आपने कंसीव किया है और प्रेगनेंसी के 3 मंथ के अंदर अंदर आपको ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है या फिर स्पॉटिंग हो जाती है, तब आपके डॉक्टर आपको 3 मंथ तक इन टैबलेट्स को लेने के लिए बोलते हैं सुबह शाम। ठीक है, क्यों लेने के लिए बोलते हैं? क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि जो कॉर्पस ल्यूटियम है वो शुरुआती टाइम पर प्रोजेस्टेरोन को रिलीज़ करता है। जो कॉर्पस ल्यूटियम है उसका जीवन काल ही 3 मंथ का होता है। फिर 3 मंथ के बाद या 3 मंथ तक जो बच्चा है खुद का प्लेसेंटा बना लेता है और प्लेसेंटा से फिर उसको प्रोजेस्टेरोन मिलने लग जाता है। बट अगर आपको प्रोजेस्टेरोन की डेफिशिएंसी रहती है, सीवियर डेफिशिएंसी है, ऐसी कंडीशन में 37 वीक्स तक ये टैबलेट्स ली जाती हैं। आप चाहें तो इसको 3 बार भी ले सकते हो, सुबह, दोपहर और शाम को। इन टैबलेट्स के साथ में अगर आपके डॉक्टर चाहें तो सस्टेंड 200, 300 या 400 मिलीग्राम की जो एक्स्ट्रा टैबलेट्स आती हैं प्रोजेस्टेरोन की, पैसरीज या सॉफ्ट जेल, वो भी आपको लेने के लिए बोल सकते हैं, जो कि टोटली सेफ होती हैं। इनसे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। लोगों के मन में ना बहुत टेंशन हो जाती है, वो इतना सब कुछ इंटरनेट पर रिसर्च करते हैं कि भाई इन टैबलेट्स से पीरियड्स आते हैं, इन टैबलेट्स को बंद करेंगे तो पीरियड्स आ जाएंगे, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आप इन टैबलेट्स को प्रेगनेंसी के टाइम ले रहे हो तो ये जो टैबलेट्स हैं ये प्रेगनेंसी को सपोर्ट करती हैं, इनसे पीरियड्स नहीं आता। बट अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हो तो इनसे आपको ब्लीडिंग हो सकती है। बट पीरियड्स को लाने के लिए मैं आपको यही एडवाइस करूँगा कि इसके अलावा भी बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं पीरियड्स को लाने के लिए। उसके रिगार्डिंग आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, अपनी मर्जी से इन टैबलेट्स को मत लें। फिर अगली एक स्पेशल कंडीशन होती है कि अगर आपको थ्रीटेंड अबॉर्शन होता है तो इमीडिएटली आपको 4 टैबलेट्स लेनी होती हैं 40 mg की स्टेट डोज, और उसके बाद आपको सुबह शाम इन टैबलेट्स को लेना होता है। आपके डॉक्टर चाहें तो आपको एक्स्ट्रा हार्मोनल सपोर्ट के लिए इंजेक्शन या पैसरीज दे सकते हैं। फिर अगली कंडीशन होती है कंसीव कराने के लिए। तो देखिए बहुत सारे लोगों को ना डाउट रहता है कि भाई इन टैबलेट से हमें कंसीव हो जाएगा कि नहीं होगा। तो अगर आपने वो डायग्राम अच्छे से समझ लिया होगा ना तो आपको पता लगेगा कि इन टैबलेट से सिर्फ जो बच्चेदानी की लाइनिंग है, जो एंडोमेट्रियम लाइनिंग है, वो अच्छे से डेवलप होती है। ठीक है, मतलब कि इम्प्लांटेशन कराने में ये टैबलेट्स हेल्प करती हैं, ना कि आपको कंसीव कराने में। मतलब अगर फीमेल का अंडा अच्छी क्वालिटी का है और जो स्पर्म है अगर वो अच्छा है तो आपको कंसीव हो जाएगा, ईजिली हो जाएगा इन टैबलेट्स को लेने से। फिर अगली कंडीशन होती है जब हम लोग ओव्यूलेशन इंडक्शन में इन टैबलेट्स को यूज़ कराते हैं, मतलब कि जब हम लोग लेट्रोजोल और क्लोमिफेन टैबलेट्स को देते हैं अंडे की क्वालिटी को इम्प्रूव कराने के लिए, तब भी हम ये टैबलेट्स जो है 16वें से 25वें दिन आपको लेने के लिए एडवाइस करते हैं। और अगर आपने कंसीव किया होता है तो फिर आपको इन टैबलेट्स के कोर्स के लगभग लगभग 10 दिन के around urine pregnancy test positive आ जाता है। बट एक बात का हमेशा ध्यान रखना कि अगर आपने ओवुलेशन इंडक्शन के लिए मेडिसिन्स ली हैं तो 16वें दिन के अराउंड हम लोग HCG का इंजेक्शन देते हैं, उससे आपको urine pregnancy test false positive भी आ सकता है। तो आपको अल्ट्रासाउंड कराकर कंफर्म करना पड़ता है कि भाई आपने कंसीव किया है कि नहीं किया है। फिर अगली कंडीशन होती है भाई जिनको ब्लीडिंग बहुत टाइम तक रह रही है या फिर समय से पहले अगर ब्लीडिंग हो जाती है तब भी आप इन टैबलेट्स का यूज़ कर सकते हो। हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी में भी इन टैबलेट्स का यूज़ होता है जिसको HRT बोलते हैं। तो आप इन टैबलेट्स को अलग अलग कंडीशन पर यूज़ कर सकते हो, वो आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है टोटली। हो सकता है कि कुछ ऐसी कंडीशन हो जो मैंने आपको एक्सप्लेन ना की हो, ठीक है। तो आप चाहें तो वो कमेंट करके आप पूछ सकते हो मुझसे या फिर डायरेक्ट ऑनलाइन कंसल्ट भी कर सकते हो। आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि भाई इन टैबलेट्स के कौन कौन सी साइड इफेक्ट्स होते हैं। तो देखिए प्रेगनेंसी में जो आपको साइंस और सिम्टम प्रेगनेंसी के परेशान करते हैं, जैसे नोजिया होता है, वॉमिटिंग होता है, lower abdomen pain, white discharge, back pain होता है, मूड स्विंग होता है, हेडेक होता है, ये सब आपको इन टैबलेट्स से हो सकता है। और ये शॉर्ट टाइम के लिए होती हैं। जैसे ही आप इन टैबलेट्स को लेना बंद कर देते हो उसके बाद लगभग 7 से 14 दिन के अराउंड ये जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो अपने आप ख़त्म हो जाते हैं। फिर लोगों के बीच में एक मत धारणा बहुत ज़्यादा रहती है कि भाई इन टैबलेट से ना वेट गेन होता है। भाई इन टैबलेट से वेट गेन नहीं होता है, वेट गेन होता है ईस्ट्रोजन की टैबलेट्स को लेने से। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.